So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में कुछ मल्टीपल शेयर्स को हम डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। GAIL India Limited के साथ वीडियो की शुरुआत हम करेंगे। तो GAIL India Limited में काफ़ी अच्छे फ्लक्चुएशंस नज़र आए और मॉर्निंग में तो काफ़ी हद तक साइडवेज रहा है। आरबीआई पॉलिसी के बाद यहाँ पर अगर देखें स्टॉक में एक बड़ा फॉल देखने को मिला, दो रुपये बीस पैसे के अराउंड गिरा है शेयर। फिर उसके बाद एक शानदार रिकवरी देखने को मिली। स्टॉक ऑलमोस्ट 3.75 रुपीज़ के अराउंड तक की रिकवरी बताता हुआ नजर आया। फिर सडन एक तगड़ा फॉल देखने को हमें मिला, तीस, अ, तीन रुपये दस पैसे अगेने गिर गया, फिर एक रिकवरी आई। तो अपसाइड डाउन मोमेंटम्स जो देखने को हमें मिलते हैं स्टॉक में वो काफ़ी तगड़े हैं। और लास्ट फाइव डेज़ की अगर बात की जाए तो लास्ट फाइव डेज़ में फोर पॉइंट फिफ्टी रुपीज़ के अराउंड तक के रिटर्न्स है, फ्लक्चुएशंस है। कभी स्टॉक ने तगड़े हाई भी लगाया बट गिरावट भी रही। वही अगर देखें एक महीने में उन्नीस रुपये तक ये शेयर बढ़ा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो GAIL India Limited में जो वॉल्यूम हमें नज़र आता है वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा रहा है। और कंपनी ने हाल ही में एक चीज़ का अनाउंसमेंट भी किया था गवर्नमेंट की ओर से, 2840 करोड़ उनचालीस करोड़ के अराउंड तक का एक फंड इशू किया गया है इसमें बोनस के लिए। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। और वही अगर देखें वॉल्यूम की बात करें तो दो करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू देखने को हमें मिलता है। तीन करोड़ का ट्रेड वैल्यू हमें कल देखने को मिला। तो यहाँ पर ओवरऑल हाई वॉल्यूम के साथ स्टॉक में बाइंग हो रही है। और यहाँ पर अगर देखें कई बड़े फर्म्स की ओर से टारगेट रिड्यूस किए जा रहे हैं, कई बड़े फर्म्स की ओर से टारगेट्स बढ़ाए जा रहे हैं। मोतीलाल ओसवाल का कहना है दो सौ रुपये जाएगा, शेर खान का कहना है दो सौ रुपये जाएगा और प्रभुदास लीलाधर एक सौ सत्तावन का टारगेट दे रहे हैं और एम के ग्लोबल की ओर से वन फोर्टी फाइव का टारगेट भी दिया जा रहा है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े क्या कहते हैं, इन आंकड़ों की अगर बात कर लूँ तो एटी परसेंट लोग हैं बाय करने के लिए कहते हैं, ट्वेंटी परसेंट लोग हैं स्टॉक में सेल करने के लिए कहते हैं। तो बाइंग के लिए भी कहा जा रहा है, सेल करने के लिए भी कहा जा रहा है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी ध्यान रखो। डिविडेंड कंपनी ऑलरेडी दे चुके हैं, पाँच रुपये पचास पैसे का डिविडेंड इन्होंने हाल ही में दिया था। कई लोगों को डिविडेंड क्रेडिट हो गया बट कई लोगों को नहीं आया। नहीं आया तो टेंशन नहीं लेना, थर्टी डेज़ के अंदर अंदर क्राइटेरिया होता है, उसके अंदर ही आपको डिविडेंड का पैसा आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो इस चीज़ को लेकर भी आप यहाँ पर पॉजिटिव रह सकते हो, ठीक है। तो अब बारी आती है लेवल्स की। लेवल्स किस तरीके से काम कर रहे हैं GAIL India Limited में, वो चीज़ यहाँ पर हम अब देखने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो GAIL India Limited में काफ़ी हद तक अपसाइड डाउन मोमेंटम्स हमने देखे।
यहाँ पर अगर देखें स्टॉक एट ए टाइम ऊपर गया, फिर एक गिरावट रही, बट जो ट्रेड लाइंस हमने बनाई हुई थी उन ट्रेड लाइंस को हम यहाँ पर डिस्कस करें उससे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो आज हुआ गया। तो कल मैंने फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न के बारे में आपके साथ एक चीज़ शेयर की थी कि एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न स्टॉक में बन रहा है। इस फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न का ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक में अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे। ऊपर स्टॉक गया, आरबीआई पॉलिसी के कारण स्टॉक में डाउन पेमेंट यहाँ पर देखने को मिला, फिर उसके बाद अगेन एक तेज़ी देखने को मिली, अगेन एक फॉल आया, तो अपसाइड डाउन मोमेंटम रहे। बट जो इंपॉर्टेंट ट्रेड लाइन्स है उन ट्रेड लाइन्स को अगर आप ध्यान से देखोगे पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर, तो यहाँ पर आप देखो ऊपर से ये वाली जो ट्रेड लाइन है काफ़ी हद तक आईएमपी ट्रेड लाइन है हमारे लिए। ये बीच वाली ट्रेड लाइन्स का अब काम नहीं है ना, हम हटा देते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे ये जो ट्रेड लाइन्स है हमारे लिए काफ़ी हद तक आईएमपी ट्रेड लाइन्स बनी है। तो यहाँ पर बिल्कुल स्टॉक में एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न बनाने की तैयारी चल रही है, ठीक है। शेयर में अगर आप देखोगे तो डाउन साइड की ओर से सपोर्ट आपको देखने को मिलता है और ऊपर से अगर आप देखोगे रेजिस्टेंस देखने को मिलता है, तो शेयर ऊपर जा सकता है और हो सकता है रेजिस्टेंस लेके डाउन साइड की ओर आ जाए। तो एक अपसाइड डाउन मोमेंटम है और यहाँ पर सस्टेन करके अगर ऊपर की ओर गया तो स्टॉक में 186, 187 के अराउंड तक के टारगेट ईजी अचीव हो सकता है। बट उसके साथ साथ इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन पे अभी आप ध्यान रखो, यहाँ पर आपको डबल कंफर्मेशन के लिए काफ़ी हद तक काम आएंगी। तो हो सकता है इस ट्रेड लाइन का ब्रेकआउट हो जाए फिर या फिर इस ट्रेड लाइन का, तो ये दो आईएमपी लेवल्स भी यहाँ पर आपको ध्यान में रखने हैं। अब नेक्स्ट स्टॉक का नाम है NMDC। NMDC की अगर बात करें two forty four point thirty five rupees का स्टॉक कंपनी की ओर से दिया जाना है DIVIDEND. स्टॉक में मॉर्निंग में काफ़ी बड़ी गिरावट रही तीन रुपये साठ पैसे तक की, फिर एक रिकवरी रही। रिकवरी की अगर बात करें चार रुपये पचपन पैसे स्टॉक यहाँ पर बढ़ गया। उसके बाद स्टॉक में अगर आप देखोगे अगेन एक गिरावट रही एक रुपये तीस पैसे तक की। पिछले पाँच दिनों की बात कर ले तो पंद्रह रुपये बीस पैसे शेयर बढ़ा, एक महीने में छब्बीस रुपये, छः महीने में एक सौ इकतीस रुपये। तो रिटर्न्स की बात करें काफ़ी अच्छे रिटर्न्स हमें देखने को मिले हैं। यहाँ पर अगर बात की जाए तो कंपनी की ओर से DIVIDEND का अनाउंसमेंट जल्दी होने वाला है। DIVIDEND कितना दिया जाएगा उसकी अगर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो। कंपनी की ओर से यहाँ पर अगर देखें DIVIDEND, हमें देखना होगा कि DIVIDEND कौन सा मिलेगा। इंटरिम DIVIDEND है। कंपनी का ओर से जो इंटरिम DIVIDEND दिया जाता है वो हमेशा से ही हाई होता है। तो यहाँ पर अगर देखें लास्ट फरवरी में स्टॉक ने तीन रुपये पचहत्तर पैसे का इंटरिम DIVIDEND दिया था और 2022 में पाँच रुपये तिहत्तर पैसे। तो यहाँ पर DIVIDEND काफ़ी तगड़े मिले हैं इंटरिम DIVIDEND की बात करें तो हो सकता है इस साल भी DIVIDEND हमें कम देखने को मिले, क्योंकि कंपनी का जो प्रॉफिट है वो कहीं ना कहीं डाउन जाता हुआ हमें नज़र आया है पिछले क्वार्टर्स में, तो हो सकता है अभी भी जाए। बट चौदह फरवरी 2024 डेट फिक्स है, क्वार्टरली रिजल्ट्स के साथ साथ इंटरिम DIVIDEND का अनाउंसमेंट होने वाला है। लेवल्स क्या कहते हैं, NMDC में लेवल्स किस तरीके से काम कर रहे हैं, तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो कल जो चीज़ें हमने डिस्कस की थी वही पॉइंट्स अभी भी हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक में क्या पॉइंट्स हैं। तो बिल्कुल एक proper upside down momentum share में देखने को हमें मिले।
स्टॉक में अगर आप देखोगे एक फॉल देखने को मिला इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन से, रेजिस्टेंस लेके डाउन की ओर, डाउन साइड की ओर आया। यहाँ पर रेजिस्टेंस है, यहाँ पर रेजिस्टेंस, यहाँ पर रेजिस्टेंस, यहाँ पर रेजिस्टेंस, तो multiple times resistance, V shape recovery देखने को मिली। शेयर अगर देखें इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लेता हुआ यहाँ पर दिखाई दिया, बिल्कुल एक अच्छा सपोर्ट देखने को यहाँ पर मिलता है, ठीक है। तो एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल बना, जिसे बुलिश ट्रायंगल कहा जाता है। बिल्कुल यहाँ पर अगर आप देखोगे असेंडिंग टाइप ट्रायंगल बना है और ये वेट करना है ब्रेकआउट का। ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक में यहाँ से एक अच्छी रैली आ सकती है। वेट करो ब्रेकआउट का तो हो सकता है स्टॉक ब्रेकआउट दे दे, फिर यहाँ पर से रिजेक्शन अगर मिला तो डाउन साइड की ओर भी आएगा, बट ब्रेकआउट का उम्मीद आप रख सकते हो। स्टॉक में आने वाले टाइम में अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं। ऑलरेडी हाई पर एसेंडल टाइप ट्रायंगल बना है तो हाईली चांसेस है कि अच्छे रिटर्न्स मिले और 377 के अराउंड जाने की कोशिश कर सकता है, क्योंकि उस लेवल से गिरा है तो वहाँ तक तो ये जाने की कोशिश इसकी हो सकती है। इस पॉइंट के ऊपर ध्यान रखना। सेल की बात करेंगे, steel authority of india limited, तो एक सौ उनचालीस रुपये पैंतालीस का स्टॉक है। चार रुपये तक की गिरावट पिछले पाँच दिनों में स्टॉक में बढ़त रही, एट the end गिरावट भी रही। सेल की अगर बात की जाए तो यहाँ पर अगर देखें एफ एन ओ में बेन भी रहा, सात तारीख के दिन एफ एन ओ में बेन था और वॉल्यूम कम हुआ है, चार करोड़ के अराउंड तक का ही ट्रेड वैल्यू आज हमें देखने को मिला। और वही अगर देखें कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े 83% लोग बाय करने के लिए और 17% लोग होल्ड करने के लिए कहते हैं। मीटिंग की बात कर ले तो मीटिंग कंडक्ट हो गई है 12 फरवरी 2024, मीटिंग फाइनल है। क्वार्टरली रिजल्ट्स के साथ साथ इंटरिम DIVIDEND भी अनाउंस होगा, तो डेट फिक्स है 12 फरवरी के दिन एक बड़ा धमाका होने वाला है। तो DIVIDEND भी मिलेगा, डबल DIVIDEND यहाँ पर सेल में भी मिलेगा, साथ ही बात मिलेगा यहाँ पर NMDC में। सेल के लेवल्स की बात कर ले तो हम देखेंगे इससे पहले 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर कल जो चीज़ें हमने डिस्कस की थी, और बिल्कुल यहाँ पर जो पैटर्न हमने डिस्कस किया double top, double top pattern बना, स्टॉक में फॉल देख सकते हो। डबल टॉप के बाद फॉल आया और यही से गिरावट कंटिन्यू हो रही है, तो सपोर्ट ले लिया है तो यहाँ से एक अच्छी रिकवरी आ सकती है। केपी ग्रीन की बात करेंगे, केपी एनर्जी लिमिटेड की एक हज़ार सतहत्तर का शेयर है, टू एच टू वन का बोनस कंपनी दे रही है और बोनस की जो एक्स बोनस डेट है वो क्या होगी, तो एक्स बोनस डेट है 12 फरवरी 2024, टू एच टू वन का बोनस कंपनी दे रही है। तो बिल्कुल इससे पहले बाय करते हो तो वन एच टू टू का बोनस मिलेगा, एक शेयर के ऊपर दो बोनस के शेयर्स। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ बातें कर ली है इन शेयर्स को लेकर इस वीडियो में, तो I hope video आपको हेल्पफुल अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो इनका Analysis करना, फिर ही इन शेयर्स में आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you.